Hello friends, welcome to my channel. तो आज की हमारी रेसिपी बहुत ही ज़्यादा फेमस रेसिपी है बिहार और झारखंड में, जो हर साल छठ पूजा के टाइम पे ज़रूर बनती है। तो आइए बनाते हैं इसको। इसको बनाने के लिए मैंने लिया है दो कप aata गेहूं का, उसके बाद डेसिकेटेड nariyal हाफ कप, एक कप suji। सबको अच्छे से मिक्स कर लेंगे पहले। nariyal ऑप्शनल है, मिला भी सकते हैं नहीं भी। अब हम इसमें डालेंगे पीसा हुआ चीनी। दो कप चीनी डाला है मैंने। आपको जितना मीठा चाहिए उस हिसाब से चीनी आप डाल सकते हैं। इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम डालेंगे ghee। एक कप मैंने ghee लिया है इसके लिए। ghee को आटे में अच्छे से मिक्स करेंगे। याद रखिएगा, ghee कम नहीं होना चाहिए या फिर ज़्यादा नहीं होना चाहिए। खास्ता बनाने के लिए हमें ghee अच्छे से डालना होता है इसमें। जब इसको बहुत अच्छे से मिक्स करना है पूरा में। देखिए बिल्कुल इसी तरह से मिक्स करना है पूरे में। ये बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनता है, बहुत ही ज़्यादा सिंपल भी है रेसिपी। आप इसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। अब हम क्या करेंगे, मैंने थोड़ा सा पानी को गुनगुना कर लिया है। इस पानी को थोड़ा थोड़ा डाल के हम अच्छे से आटे को गूंद लेंगे। मैं थोड़ा कड़ा ही गूंदना रहता है, ज़्यादा गीला नहीं करना है आटे को। थोड़ा थोड़ा डाल के हल्के हाथों से इसको गूंद लेना है।
aata दे देना।
जैसे मैं कर रही हूँ बिल्कुल वैसे ही आप कीजिएगा। देखिए आटा हमारा लगभग गूंद चुका है और ये थोड़ा कड़ा है। इसको अब हम दस मिनट के लिए छोड़ देंगे। छोड़ने के बाद हम इसका छोटा छोटा बॉल बना लेंगे। बॉल को अच्छे से बनाने के बाद हम एक फ्रेम फ्रेम की मदद से हम इसमें डिज़ाइन कर सकते हैं। उसको बस करना क्या है, थोड़ा गोल गोल बना के उसको फ्रेम में दबा देना है हल्के हाथों से। तो इसमें देखिए डिज़ाइन निकल के आ जाएगा। देखिए बिल्कुल इसी तरह ये पूरा प्लेन नहीं बनता है। और उसको अब हम छान लेंगे। तेल जो है ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, हल्का गर्म होना चाहिए ताकि ये Crispy बने। अगर तेल ज़्यादा गर्म होगा तो ये अच्छे से पकेगा भी नहीं और जल्दी बन जाएगा तो फिर ये खास्ता नहीं बनेगा। ये बहुत ही ज़्यादा सिंपल तरीका है और बहुत मज़ेदार भी होता है, हेल्दी भी है क्योंकि ये आटे से बना हुआ है। तो इसको आप बना स्टोर करके रख सकते हैं, जिसको आप कभी भी खा सकते हैं, बच्चों को लंच बॉक्स में दे सकते हैं। ये छठ पूजा में तो स्पेशली चढ़ाया जाता है या फिर इवनिंग स्नैक्स के लिए भी ये बहुत अच्छा है, बहुत मज़ेदार भी होता है। तो घर पे ज़रूर ट्राई करें ये रेसिपी। ये देखिए कितना सुंदर दिख रहा है और खाने में भी उतना ही मज़ेदार होता है। Thank you for watching. अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को लाइक शेयर subscribe कर दीजिएगा और इस रेसिपी को अपने घर पे ज़रूर से ज़रूर ट्राई कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा कि कैसी बनी है छठ पूजा स्पेशल thekua का recipe. ज़रूर ट्राई करें। Thank you.